अब देखिए इस ट्रेंट सॉल एक्जामपल में कोशन नमबर 3 देखिए 3y स्क्वाइर इस इकल टू 15y अब इस टाइप के कुश्चन को थोड़ा सा डिफरेंटली हम सॉल करेंगे समय पहले मैं कोश्चन लेका हूं 3y स्क्वाइर इस इकल टू 15y अब इस 15y को हम क्या 3y स्क्वाइर लस 15y जब इकल टू साइन के लेक्ट साइट आएगा तो माइनस 15y अब इदर बज़ गया 0 अब आप देखेंगे कि 3y स्क्वाइर माइनस 15y में से क्या कॉमन निकाला जा सकता है then you will observe that 3 हम कॉमन निकाल सकते हैं क्योंकि 3 के टेबल 15 आता है और y स्क्वाइर और y में से हम y कॉमन निकालेंगे तो अब यहां पर क्या बज़ गया बच्चो यहां थे 3y स्क्वाइर में से 3y कॉमन निकल गया तो यहां पर बज़ गया y और यह माइनस साइन और 3 के टेबल में 15 3 फाइजा 15 पर मैं लिखूंगा 5 is equal to 0 अब यहां पर हम क्या करेंगे इस को इस तरह लिखेंगे 3y is equal to 0 और y minus 15 is equal to 0 इस तरह लिखा जा सकता है then y is equal to 0 upon 3 then y is equal to 0 अब इधर वाली जो है equation solve करेंगे y is equal to minus 15 जब इधर आ जाएगा यह हो जाएगा plus 15 इसका मतलब y का value हमें मिल गया 15 अब इसका हम final answer लिखेंगे 0,15 are the roots of even quadratic equation अब देखेंगे solve example number 4 x square is equal to 3 यह तो बहुत ही simple instrument तो हम समय पहले question लिखेंगे x square is equal to 3 हम इसका square root निकालेंगे तो हम लिखेंगे taking square root of both sides x square का square root निकालेंगे तो आपको मिलेगा x और 3 का square root निकालेंगे तो आपको मिलेगा plus और minus root 3 क्योंकि 3 का square root होता है root 3 अब यह plus और minus हमने क्यों लिया experiment इसका थोड़ा सा explanation में यह आपर कर देता हूं root 3 का अगर square करते हैं तो आपको मिलता है plus 3 और उसी तरह अगर minus root 3 का square करते हैं हम तो भी आपको मिलता है plus इस वज़े से 3 का square root plus root 3 भी हो सकता है 3 का square root minus root 3 भी हो सकता है इस वज़े से हमने लिखा है x is equal to plus or minus root 3 तो इसको हम क्या करेंगे एक मरदा प्लस रूट 3 लिखेंगे X is equal to plus root 3 और X is equal to minus root 3 अब final answer लिखेंगे root 3, minus root 3 are the roots of given quadratic equation अब हम देखेंगे salt example number 5 salt example number 5 क्या है देखें स्वेंट समय पहले हम लिख लेंगे यह है 6 root E X square plus 7 X is equal to root तो पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था अगर आपने पिछला वीडियो हमारा नहीं देखा है तो उपर आई बटन पर क्लिक करकर आप हमारे पिछले वीडियो देख सकें तो इसको आपको क्या करना पड़ता है A X square plus B X plus C के formula लाना पड़ता है A X square plus B X plus C is equal to 0 तो मैं क्या करूंगा इस root 3 को equal to sign के जब इदर लाऊंगा तो यह plus root 3 minus root 3 हो जाएगा तो हम लिखेंगे 6 root 3 X square plus 7 X minus root 3 is equal to 0 अब आपको क्या करना है X square के coefficient को constant term से multiply करना है तो हम क्या करेंगे 6 root 3 को multiply करेंगे minus root 3 तो देखें 6 root 3 को जब multiply करेंगे minus root 3 से तो यह हो जाएगा 6 into root 3 into minus root 3 चले root 3 को root 3 से multiply करेंगे तो आपको मिल जाएगा minus 3 यह हो जाएगा minus 18 clear instrument अब minus 18 के दो ऐसे factors हमें निकालना है कि अगर उनका multiplication करेंगे तो minus 18 मिले और अगर उनका addition या subtraction करेंगे तो हमें मिलना चाहिए plus 7 यादिके middle term का coefficient x का coefficient मिलना चाहिए तो वो factors क्या हो सकते हैं देखेंगे अब यह factor क्या क्या हो सकते हैं इस्ट्रोन देखें मायनस 18 के factors निकालना है तो 6, 3, 18 भी हो सकते हैं मायनस 18 के factors निकालना है करेंगे यह वाला factor हम consider करेंगे 9 and 2 लेकिन हमें मिलना है plus 7 x इस वज़े से मैं क्या करता हूं 2 को minus sign लगाता हूं चलिए अब दो condition जो fulfill होने हैं वो हम देखेंगे 9 को अगर minus 2 से multiply करेंगे तो आपको मिलेगा minus 18 और दूसरी condition क्या है 9 में से अगर 2 minus करेंगे तो आपको मिलेगा 7 यानि कि दोनों condition fulfill हो गए तो इस factors को हम यहां पर लिख देंगे तो हम क्या करेंगे instrument 6 root 3 x square as it is लिखेंगे और minus root 3 भी आपको as it is लिखना है यह जो 7 x है 7 x की जगा पर आपको लिखना है plus 9 x minus 2 x तो यह plus 9 x और दूसरी जोड़ी रहेगी minus 2 x minus root 3 अब देखें इसमें किस तरह कॉमा निकालना है हम आपको बहुत ही simple करके समझाने वाले हैं तो यह 6 root 3 का 6 root 3 आप लिख देंगे as it is x square का x square अब देखें मैं क्या करता हूँ 9 को लिख सकता हूँ 3 into 3 into x minus 2 x minus root 3 as it is is equal to 0 अब देखें इस step को मैं कैसे लिखता हूँ 6 को मैं लिखूंगा 2 into 3 और यह root 3 का root 3 as it is और x square को हम लिख देंगे x into x plus इस 3 को as it is लिखना है 3 इस 3 को हम क्या करेंगे root 3 into root 3 लिखेंगे अगर root 3 into root 3 करेंगे तो आपको मिलेगा root 9 और 9 का root निकालेंगे तो आपको 3 मिलेगा into x minus 2 x as it is minus root 3 as it is is equal to 0 इसा हमने इस वज़े से किया कि हमें common निकालना है और common निकालने का सब में best method आपको समझा रहे हैं इससे आपके पूरे concept clear होने वाज़ अब किस तरह मैंने लिखा है 6 को हमने लिख दिये 2 into 3 root 3 का root 3 लिख दिये x square को हमने लिख दिया है तोड़कर x into x plus का plus रहेगा 3 का 3 रहेगा इस 3 को हमने फिर तोड़कर लिखा है root 3 into root 3 अगर root 3 को root 3 से multiply करें तो आपको 3 मिलता है x का x minus 2 x as it is minus root 3 as it is is equal to 0 अब क्या common मिलेगा अब हम देखेंगे अब देखें बच्चो 3 यहाँ पर भी है और 3 यहाँ पर भी है हम क्या करेंगे 3 को common ले लेंगे root 3 यहाँ पर भी है root 3 यहाँ पर भी है root 3 को हम common ले लेंगे और x यहाँ पर भी है तो हम x को भी common ले लेंगे अब क्या बज़ गया है देखें यहां से आप ध्यान दीजिए 2 बज़ गया है तो 2 और यहां बज़ गया है x तो 2x यह होगा 2x अब उसके बाद देखें यहां पर यहां पर बज़ गया है root 3 plus root 3 यह होगा 2x plus root 3 इधर वाले section पर आ जाईए इसमें हम क्या common निकालेंगे तो आप देखेंगे यहां पर कुछ भी common नहीं है तो इस वज़े से मैं क्या करता हूँ minus 1 common निकालेंगे तो यहां पर क्या बज़ जाएगा 2x बज़ जाएगा और यह minus minus plus हो जाएगा plus root 3 का plus root 3 is equal to 0 तो देखें यहां पर जो bracket के अंदर 2x plus root 3 मिला था यहां पर भी bracket में 2x plus root 3 मिला है अब हम क्या करेंगे 2x plus root 3 को फिर से common ले लेंगे तो मैं फिर से common ले लेता हूँ तो 2x plus root 3 देखें यहां से 2x plus root 3 common निकल गया तो दूसरे bracket में क्या बचेगा student 3 root 3x और यहां से बचेगा minus 1 is equal to 0 यह आपको बहुत ही simple करके हमने आपको समझाया है इसको हम किस तरह लिख सकते हैं अब इसको लिखेंगे जैसा कि आपको मालूम ही है 2x plus root 3 is equal to 0 और 3 root 3 x minus 1 is equal to 0 अब इदर वाली equation को हम solve कर लेंगे तो यह हो जाएगा 2x is equal to plus root 3 जब इदर आ जाएगा तो यह हो जाएगा minus root 3 then x is equal to minus root 3 upon 2 अब इदर वाली equation को solve करेंगे और 3 root 3 x is equal to जब minus 1 इदर आ गया तो यह हो जाएगा plus 1 then x is equal to 1 upon 3 root 3 अब इस तरह x के दो values हमें मालूम हो गए final answer हम लिखेंगे minus root 3 by 2 comma 1 upon 3 root 3 are the roots of given quadratic equation we hope that you have understood the solution of this question अगर आपको हमारे videos useful लगते हैं आपको फाइदा हो रहा है तो हमारे videos को आप like कीजिए हमारे channel को subscribe कीजिए और bell icon दबाना मत भूलिए ताके आपको notification मिले सबसे पहले दूसरे student तक भी इसको share कीजिए thank you for watching our videos